Hey guys, welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे सामान्य ज्ञान पार्ट फोर। इस वीडियो में आपको सामान्य ज्ञान के 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे, जो आपके आने वाले एग्ज़ाम बीडीओ, बीपीडीओ, समाज कल्याण अधिकारी, पटवारी, बंदी रक्षक, ठीक है, और आप यूके ट्रिपल एस सी के अलावा किसी अन्य राज्य की तैयारी कर रहे हैं या सेंट्रल के किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उन सभी के लिए भी सामान्य ज्ञान का पोर्शन काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। गाइज़, आपके 20 में से जितने भी मार्क्स आते हैं आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? Very very most important question video के लिए। तो गाइज़ ये मनाया जाता है 24 अप्रैल को। देखिए, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाने की जो शुरुआत हुई थी ये वर्ष 2010 में की गई थी, ठीक है, वर्ष 2010 में की गई थी। आपको पता है 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, ठीक है, इसी दिन पारित हुआ था। ठीक, किस दिन? 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है ये अधिनियम पारित हुआ था। और ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन किनसे, संशोधन जो किससे संबंधित था? तो पंचायती राज व्यवस्था से। देखिए, जब ये संशोधन हुआ था तो भारतीय संविधान के भाग नौ में इसको रखा गया था, ठीक है, भाग नौ में और ग्यारहवीं अनुसूची में। तो ये भी दोनों पॉइंट आपने यहाँ से याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, बलवंत राय मेहता समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? तो बलवंत राय मेहता समिति का जो गठन किया गया था ये किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में, यानी 1957 में। देखिए, बलवंत राय मेहता समिति ने किस व्यवस्था का जो है सुझाव दिया था, क्वेश्चन आता है, तो त्रिस्तरीय, ठीक है, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का जो है सुझाव दिया था। जिला परिषद, दूसरा पंचायती समिति और तीसरा ग्राम पंचायत। अगला है, यमुना नदी का प्राचीन नाम क्या है? तो यमुना नदी का प्राचीन नाम क्या है गाइज? कालिंदी, ठीक है, क्या है? कालिंदी। अगला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ से आप एक क्वेश्चन बताइए, कमेंट के माध्यम से बताना कि कालिंदी पर्वत कहाँ पर है, ठीक है, उत्तराखंड में कालिंदी पर्वत जो है कहाँ पर स्थित है। देखिए, यमुना नदी जो है ये गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है, सबसे बड़ी सहायक नदी है ये गंगा की, ठीक है। ये नदी गंगा नदी में कहाँ पर मिलती है? प्रयागराज में, ठीक है, प्रयागराज में। पहले क्या नाम था प्रयागराज का? इलाहाबाद। अगला क्वेश्चन है, फुलहर झील फुलहर झील में निम्न में निम्न में निम्न किस नदी का उद्गम होता है? तो देखिए फुलहर झील से जो है किस नदी का उद्गम होता है? तो ये होता है गोमती का। किसका होता है? गोमती का। देखिए फुलहर झील जो है पीलीभीत में है। कहाँ पर है? पीलीभीत में। और पीलीभीत कहाँ पर है? यूपी में। ठीक है, देखिए फुलहर झील का जो वर्तमान नाम है वो पूछ सकता है तो गोमत ताल। ठीक है, अब इसको किस नाम से जानते हैं? गोमत ताल नाम से इसको जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है? तो गाइज ये है गोदावरी, यानी ए ऑप्शन हमारा सही है। देखिए गोदावरी नदी का जो उद्गम होता है ये महाराष्ट्र से होता है। कहाँ से होता है गाइज? महाराष्ट्र से। जो वहाँ की त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी है, त्र्यंबकेश्वर, ठीक है, वहाँ से होता है। लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भारत में प्रथम जल विद्युत केंद्र की स्थापना कहाँ पर की गई थी? और मतलब आपको ब्रैकेट में ये अट्ठारह सौ सत्तानवे भी दे सकता है। ठीक है गाइस, तो दोनों तरह से दे सकता है। तो ये की गई थी दार्जिलिंग में। कब की गई थी? दार्जिलिंग में अट्ठारह सौ सत्तानवे में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चार धाम महामार्ग परियोजना का उद्घाटन किस वर्ष किया गया था? तो देखिए चार धाम महामार्ग परियोजना का जो उद्घाटन किया गया था ये किया गया था 2015 में, यानी बी ऑप्शन हमारा सही है। देखिए चार धाम महामार्ग परियोजना का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा मुख्यतः उत्तराखंड में स्थित चार प्रसिद्ध धाम कौन-कौन से हैं? गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ की यात्रा को सुगम बनाने के उद्देश्य से। अगला क्वेश्चन है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की स्थापना कब की गई थी? तो गाइस ये की गई थी 18 अक्टूबर 2010 में, यानी बी ऑप्शन हमारा सही है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को एनजीटी भी कहते हैं, ठीक है, राष्ट्रीय ग्रीन प्राधिकरण। ठीक है, तो एनजीटी की स्थापना का मुख्य उद्देश्य जो था पर्यावरण संबंधी विषयों पर शीघ्र जो शीघ्र निपटारा करना था। इसका मुख्यालय कहाँ पर है गाइस एनजीटी का? तो याद रखना, पूछ लेता है, दिल्ली। ठीक है, और इसके अलावा चार अन्य क्षेत्रीय कार्यालय हैं, वो कहाँ पर हैं? दिल्ली तो आपको याद रखना है, उसके अलावा जो क्षेत्रीय कार्यालय हैं वो भी आपको याद रखने हैं, भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो देखिए, भारतीय रेलवे बोर्ड की जो स्थापना की गई थी ये की गई थी 1905 में, यानी ए ऑप्शन हमारा सही है। भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण, ठीक है, क्वेश्चन पूछ लेता है कि भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, ठीक है, तो ये हुआ था गाइज 1950 में। दोनों पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण है। भारत में सर्वप्रथम रेल व्यवस्था की शुरुआत कब हुई थी? तो ये क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है, तो पूरी डेट आपको याद रखनी है, 16 अप्रैल अट्ठारह सौ तिरपन में, ठीक है। ये जो शुरू हुई थी कहाँ से कहाँ तक हुई थी? मुंबई से थाने तक, ठीक है, मुंबई से थाने तक। और कितने किलोमीटर थी ये? 34 किलोमीटर गाइज। अगला क्वेश्चन है, जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थकर कौन थे? ठीक है, तो गाइस ये कौन थे? ऋषभदेव, ठीक है। आप अधिकतर इसको देखिए महावीर एकदम से टिक कर देंगे। वो पूछ रहा है जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थकर, ठीक है, तो आपको ऋषभदेव लगाना है, ठीक है। ऋषभदेव के अन्य नाम की बात करें गाइस, पूछ सकता है, इनके अलावा और नाम भी दे सकता है वो, तो आदिनाथ, इनको आदिनाथ कहते हैं, ठीक है। वृषभनाथ भी कहते हैं इनको, वृषभनाथ भी इनको कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिंबिसार किस धर्म का अनुयायी था? गाइस ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो बिंबिसार किस किस धर्म का अनुयायी था? तो गाइस ये था बौद्ध धर्म का, यानी बी ऑप्शन हमारा सही है। देखिए बिंबिसार जो था हर्यक वंश का, याद रखेंगे, हर्यक वंश का संस्थापक था, ठीक है। बिंबिसार के पुत्र कौन कौन थे? अजातशत्रु। कौन था? अजातशत्रु, ठीक है। अजातशत्रु ने मगध की गद्दी को पाने के लिए जो है अपने पिता की हत्या कर दी थी बिंबिसार की, ठीक है। इसलिए अजातशत्रु को किस नाम से जाना जाता है? कुणिक। पूछता है कुणिक को किस, किसको कुणिक नाम से जाना जाता है? कुणिक उपनाम से जाना जाता है, तो अजातशत्रु को, ठीक है, कुणिक उपनाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? तो गाइस पाटलिपुत्र की जो स्थापना की थी ये किसने की थी? अजातशत्रु ने। किसने की थी? अजातशत्रु ने, ठीक है। और इसे मगध की राजधानी जो बनाया था, देखिए स्थापना तो पाटलिपुत्र की अजातशत्रु ने कर दी। क्वेश्चन पूछ लेता है कि पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी, ठीक है, मगध की राजधानी किसने बनाया था? तो ये नाम आपने याद रखना है, उदयन, ठीक है, उदयन ने। उदयन हर्यक वंश का अंतिम राजा था, ये भी आप याद रखेंगे। उदयन जो था ये हर्यक वंश का अंतिम राजा था। अगला क्वेश्चन है, मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? Very very most important question है गाइस। तो ये थे चंद्रगुप्त मौर्य। देखिए मौर्य साम्राज्य की जो राजधानी है वो काफ़ी पूछी जाती है, तो आपने याद रखनी है पाटलिपुत्र। कौन थी? पाटलिपुत्र। और देखिए चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी कौन था? बिंदुसार। ठीक है, ये बिंदुसार और बिंबिसार में गाइस बहुत कंफ्यूजन होता है, इसलिए ध्यान रखना। ठीक है, बिंदुसार जो है चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी था। अगला क्वेश्चन है, वायु पुराण में मौर्य वंश के किस राजा को भद्रसार या वारिसार कहा गया है? तो गाइज ये किसको कहा गया है? बिंदुसार को। ठीक है, ए ऑप्शन हमारा सही है। देखिए बिंदुसार को जैन ग्रंथों में पूछ लेगा कि बिंदुसार को जैन ग्रंथों में किस नाम से पुकारा गया है, तो इसको कहा गया है सिंहसेन। क्या कहा गया है इसको? सिंहसेन। देखिए आप कोई भी वीडियो देखें, आप कॉपी पेन लेके ज़रूर बैठें, क्योंकि कुछ फैक्ट ऐसे होते हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। ठीक है, जो बीच बीच में आपको बताए जाते हैं और जो एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में होते हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं गाइज। अगला क्वेश्चन है, मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितने वर्गों में विभाजित किया था? तो गाइज मेगास्थनीज ने देखिए भारतीय समाज को कितने वर्गों में विभाजित किया था? तो सात वर्गों में, यानी ए ऑप्शन हमारा सही है। अब वो सात वर्ग कौन कौन से हैं वो पूछ पूछ भी लेता है कि इनमें से कौन सा नहीं है, तो आप उनको देख लीजिए। एक तो था दार्शनिक, ठीक है, दार्शनिक, किसान, अहिर, कारीगर, सैनिक, ठीक है, और निरीक्षक। ठीक है, निरीक्षक कितने हो गए गाइस? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक था सभासाद। ठीक है, सभासाद। ठीक है, तो मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितने वर्गों में बांटा था? सात। दार्शनिक, किसान, अहिर, कारीगर, सैनिक, निरीक्षक और सभासाद। अगला क्वेश्चन है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो गाइस देखिए एनएसई यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी उन्नीस सौ बयानवे में, यानी बी ऑप्शन हमारा सही है। देखिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है, एनएसई, इस तरह से भी पूछ लेगा ये, ठीक है। तो ये भारत का सबसे बड़ा शेयर बाजार है, ठीक है, ये भारत का सबसे बड़ा शेयर बाजार है, ठीक है। और एनएसई में शेयर्स के भाव की गणना निफ्टी में की जाती है। किस में की जाती है गाइस? निफ्टी में की जाती है, निफ्टी में।
तो गाइस देखिए, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि शेयर्स के भाव की गणना जो है वो किस में की जाती है, तो आपको याद रखना है निफ्टी में की जाती है। किस में की जाती है गाइस? निफ्टी में। तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में शेयर्स के भाव की गणना जो की जाती है वो निफ्टी में की जाती है। ये very very most important fact है गाइज। अगला क्वेश्चन है, मुंबई स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ठीक है, मुंबई या इसको बॉम्बे भी कहते हैं गाइस, ठीक है, इसको बॉम्बे भी कहते हैं, इस तरह से मिलता है ना बी एस ई करके। तो इसकी स्थापना जो की गई थी 1875 में की गई थी गाइस, इसमें सॉरी ये थोड़ा गड़बड़ हो गया है ये, ठीक है, ऑप्शन यानी ऑप्शन बी है 1875, याद रखना आपको, ठीक है, 1875 में मुंबई या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना की गई थी। देखिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज भारत और एशिया का, याद रखेंगे, भारत और एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है, ठीक है, तो ये पॉइंट जरूर आप यहाँ से याद रखेंगे। इसके अलावा इसमें देखिए 1986, ठीक है, 1986 में शेयर्स के भाव में होने वाली तेजी वे मंदी को मापने के लिए, ठीक है, किसकी रचना की गई थी? सेंसेक्स की, ठीक है, सेंसेक्स की स्थापना की गई थी, सेंसेक्स जो सेंसेक्स है इसकी रचना की गई थी। अगला है, सेबी की स्थापना कब की गई थी? सेबी यानी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, सेबी इस तरह से भी मिल सकता है आपको लिखा हुआ, ठीक है, इस तरह से मिल सकता है आपको, सेबी हिंदी में मिल सकता है और भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड इस तरह से मिल सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब होता है securities and exchange board of India यानी सेबी। तो इसकी स्थापना हुई थी 12 अप्रैल 1988 में, यानी डी ऑप्शन हमारा सही है। देखिए सेबी का मुख्य उद्देश्य जो है भारतीय पूंजी और प्रतिभूति बाजार की निगरानी करना है, ठीक है। देखिए सेबी को, सेबी को वैधानिक, ठीक है, वैधानिक जो वैधानिक मान्यता मिली थी वो कब मिली थी? देखिए स्थापना का सभी को पता है और अधिकतर बार पूछ भी रखा है, तो इसको वैधानिक वाला आप याद रख लो, ठीक है। 30 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे में इसको वैधानिक मान्यता प्राप्त हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे है सेबी का पूछा गया है, तो मुख्यालय कहाँ पे है गाइस इसका? मुंबई में। कहाँ पर है? मुंबई में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मौर्य साम्राज्य के प्रमुख राजनीतिक केंद्र थे। तो गाइज ये थे पाटली पाटलिपुत्र, तक्षशिला, उज्जैनी, तोसली, सुवर्णगिरी, यानी ए ऑप्शन हमारा सही है। देखिए मौर्य साम्राज्य के पांच, ठीक है, कौन कौन से? पाटलिपुत्र, तक्षशिला, उज्जैनी, तोशली और सुवर्णगिरी प्रमुख राजनीतिक केंद्र थे, ठीक है, प्रमुख राजनीतिक केंद्र थे। इन केंद्रों में तक्षशिला कौन सा वाला?
तक्षशिला और उज्जैनी, कौन सा? उज्जैनी, दोनों लंबी दूरी वाले महत्वपूर्ण व्यापार मार्ग पर स्थित थे। ठीक है, ये दोनों पूछ सकता है कौन कौन से। और इसमें जो स्वर्णगिरी है, ठीक है, स्वर्णगिरी सोने का पहाड़, ठीक है, कर्नाटक में सोने की खदान के लिए उपयोगी था। तो पूछ सकता है कौन सा सोने के जो सोने का पहाड़ कर्नाटक में है सोने की खदान के लिए उपयोगी था, तो स्वर्णा स्वर्णगिरी, ठीक है, स्वर्णगिरी। अगला क्वेश्चन है और आज का अंतिम क्वेश्चन, भारत में मकबरा शैली का जन्मदाता किसे माना जाता है? Very very most important question है गाइज। तो ये माना जाता है, किसको माना जाता है गाइज? ये इल्तुतमिश को। ठीक है, कहीं कहीं आपको ये इल्तुतमिश मिलेगा और कहीं कहीं आपको इल्तुतमिश इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा, इल्तु लिस इल्तुमिश करके इस तरह से मिलेगा आपको। ठीक है, इल्तुतमिश भी लिखा हुआ मिलेगा और इस तरह से इल्तुमिश भी मिलेगा। ठीक है, इल्तुतमिश जो है ये गुलाम वंश का जो संस्थापक था, कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक, इसका दामाद था और इसका गुलाम भी था गाइज ये। ठीक है, तो गाइज ये थे सामान्य ज्ञान पार्ट फोर के 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज जो आपके आने वाले एग्जाम में आपकी काफ़ी मदद कर सकते हैं। गाइज अगर आपको वीडियो देखिए वन परसेंट भी अच्छी लगी हो ना तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.